हर पिता के भाग में बेटी नहीं होती। राजा दशरथ जब अपने चारों बेटों के बारात लेकर राजा जनक के द्वार पहुँचे तो राजा जनक ने सम्मानपूर्वक बारात का स्वागत किया। तभी दशरथ जी ने आगे बढ़कर जनक जी के चरण छू लिए। चौंक कर जनक जी ने दशरथ जी को थाम लिया और कहा, महाराज आप बड़े हैं, वर पक्ष वाले हैं, ये उल्टी गंगा कैसे बहा रहे हैं? इस पर दशरथ जी ने बड़ी सुंदर बात कही, महाराज आप दाता हैं, कन्यादान कर रहे हैं, मैं तो याचक हूँ, आपके द्वारा कन्या लेने आया हूँ। अब आप ही बताइए, दाता और याचक में कौन बड़ा है? यह सुनकर जनक जी के नेत्रों से अश्रुधारा बह निकली। भाग्यशाली है वो जिनके घर होती है बेटियाँ। हर बेटी के भाग में पिता होता है, लेकिन हर पिता के भाग में बेटी नहीं होती है। नंबर दो, एक बेटी किसी के आंगन की गुड़िया तो किसी के आंगन की गृहलक्ष्मी होती है। नंबर तीन, उम्मीद के आगे टूट जाना अच्छा नहीं लगता, किसी के सामने हाथ फैलाना अच्छा नहीं लगता। मुझे देने वालों की कतार में रखना मेरे प्रभु, तेरे दर के सिवा कहीं और सर झुकाना और कहीं अच्छा नहीं लगता। नंबर चार, सब्र का घूंट दूसरों को पिलाना कितना आसान लगता है, खुद पियो तो कतरा कतरा जहर लगता है। नंबर पाँच, अपनी ज़िंदगी में दो लोगों को तुम खूब ख्याल रखना। पहला पिता, जो तुम्हारी जीत के लिए सब कुछ हार गया हो, और दूसरी माँ, जिसने तुमने हर दुख में पुकारा हो। नंबर छः, कुछ कह गए और कुछ सह गए और कुछ कहते कहते रह गए। सही और गलत के खेल में न जाने कितने रिश्ते ढह गए। नंबर सात, गुजरी हुई ज़िंदगी को तुम कभी याद न करना। तकदीर में जो लिखा है उसकी फरियाद न कर, जो होना है वो होकर रहेगा। तू कल की फिक्र में आज की हंसी बर्बाद न कर। हंस मरते हुए भी गाता है और मोर नाचते हुए भी रोता है। ये ज़िंदगी का फंडा है यारो। दुखों वाली रात नींद नहीं आती और खुशी वाली रात कौन सोता है। नंबर आठ, अगर किस्मत आजमाते आजमाते थक गए हो तो कभी खुद को आजमाइए, देखना नतीजा बेहतर ही निकलेगा। नंबर नौ, वक्त बड़ा अजीब होता है, इसके साथ चलो तो किस्मत बदल देता है और ना चलो तो किस्मत को ही बदल देता है। नंबर दस, भाग से क्रम नहीं बदलते, परंतु कर्मों से भाग जरूर बदल जाया करता है।
नंबर ग्यारह, ना तुम अपने आप को गले लगा सकते हो और ना ही तुम अपने कंधे पर सर रख कर रो सकते हो। एक दूसरे के लिए जीने के नाम ही ज़िंदगी है, इसलिए वक्त उन्हें दो जो तुम्हें दिल से चाहते हैं। रिश्ते पैसों के मोहताज नहीं होते क्योंकि कुछ रिश्ते मुनाफा नहीं देते पर जीवन और अमीर ज़रूर बना देते हैं। नंबर बारह, क्रोध और आंधी दोनों बराबर होते हैं। शांत होने के बाद ही पता चलता है कि कितना नुकसान हुआ है। नंबर तेरह, इंसानियत दिल में होती है, हैवानियत में नहीं। ऊपर वाला कर्म देखता है, वसीयत नहीं। नंबर चौदह, ज़िंदगी जीने के दो तरीके होते हैं। पहला जो पसंद है उसे हासिल करना सीख लो, दूसरा जो हासिल है उसे पसंद करना सीख लो। नंबर पंद्रह, दान करने से रुपया जाता है, लक्ष्मी नहीं। घड़ी बंद करने से घड़ी बंद होती है, समय नहीं। झूठ छुपाने से झूठ छुपता है, सच नहीं। माना दुनिया बुरी है, सब जगह धोखा है, लेकिन हम तो अच्छे बने, हमें किसने रोका है। रिश्ते कैसे भी हों निभाना ज़रूरी है, क्योंकि रिश्ते मौके के नहीं भरोसे के मोहताज होते हैं। नंबर सोलह, ज़रूरी नहीं कि हर समय लबों पर भगवान का नाम आए, वो लम्हा भी भक्ति से कम नहीं जब इंसान इंसान के काम आए। नंबर सत्रह, जीवन के सभी निर्णय हमारे नहीं होते, कुछ निर्णय प्रकृति के और कुछ समय के अधीन भी होते हैं। नंबर अठारह, मत शिक्षा दो इन बच्चों को चाँद सितारे छूने की, चाँद सितारे छूने वाले छू मंतर हो जाएँगे। अगर दे सको शिक्षा तो दो तुम इन्हें चरण छू लेने की। जो मिट्टी से जुड़े रहेंगे रिश्ते वही निभाएँगे और अंत समय में आपके साथ रहेंगे। नंबर उन्नीस, किसी ने क्या खूब कहा है, मुसीबत आए तो ये मत सोचना कि अब कौन काम आएगा, बस ये देखना कि अब कौन साथ छोड़ कर जाएगा। दुआएँ कभी रद्द नहीं होती जनाब, बस बेहतरीन वक्त पे कबूल होती है। आगे बढ़ने वाले कभी किसी को नीचे नहीं गिराते और दूसरे को नीचे गिराने वाले कभी आगे नहीं बढ़ते। नंबर बीस, किसी ने क्या खूब कहा है, किसी के घर जाओ तो अपनी आँखों को इतना काबू में रखो कि उसके सत्कार के अलावा उसकी कमियाँ ना दिखे, और जब उसके घर से निकलो तो अपनी ज़ुबान काबू में रखो ताकि उसके घर की इज्जत और राज दोनों सलामत रहे।
नंबर इक्कीस, सबको हंसाना लेकिन कभी किसी पर हंसना मत। सबको दुख, सबके दुख बांटना लेकिन कभी किसी को दुखी करना मत। सबकी राह में दिया जलाना लेकिन कभी किसी का दिल जलाना मत, क्योंकि जीवन की रीत यही है, जैसा बोओगे वैसा ही पाओगे। नंबर बाईस, दोनों तरफ से निभाया जाए वही रिश्ता कामयाब होता है। साहेब एक तरफ से सेक कर रो तो रोटी भी नहीं बनती। नंबर तेईस, जो मनुष्य समझदार होता है वो खुद गलतियाँ नहीं करता, बल्कि दूसरों की गलतियों से ही सब कुछ सीख लिया करता है। नंबर चौबीस, एक खूबसूरत सोच, जन्म से ना तो कोई दोस्त पैदा होता है और ना ही दुश्मन, वह तो हमारे घमंड, ताकत या व्यवहार से बनते हैं। ज़िंदगी को अगर खुल कर जीना है तो थोड़ा सा झुक कर जियो, तब देखो फिर ये ईश्वर आपको कितना ऊंचा उठा देगा। दिल से लिखी बातें दिल को छू जाती है। कुछ लोग मिलकर बदल जाते हैं और कुछ लोगों के से मिलकर ज़िंदगी बदल जाती है। नंबर पच्चीस, जिस प्रकार कोई बुद्धिमान मनुष्य अन्न छोड़कर मिट्टी नहीं खाता, उसी प्रकार कोई ज्ञानवान मनुष्य सत्य मार्ग को छोड़कर कुमार्ग पर नहीं जाता। नंबर छब्बीस, कठिन परिश्रम से सफलता मिलती है, आलस से पराजय और अहंकार से कठिनाइयाँ। नंबर सत्ताईस, मन खराब हो तो गलत शब्द ना बोलें, बाद में मन सही हो सकता है लेकिन बोले गए शब्द नहीं। नंबर अट्ठाईस, प्रतिदिन खुद को एक परसेंट बेहतर बनाने के लिए हमें सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद। नंबर उनतीस, कड़वी गोलियाँ चबाई नहीं जाती, निगली जाती है। उसी प्रकार जीवन में भी धोखा, अपमान, असफलता जैसी कड़वी बातों को सीधे गटक जाए, उन्हें चबाते रहेंगे यानी याद करते रहेंगे तो जीवन कड़वा ही होगा। नंबर उनतीस, पेड़ पर क्षमता से ज़्यादा फल लग जाए तो उसकी डालियाँ टूटना शुरू हो जाती है। इंसान को औकात से ज़्यादा मिल जाए तो वह रिश्तों को तोड़ना शुरू कर देता है। नतीजा, आहिस्ता आहिस्ता पेड़ अपने फल से वंचित हो जाता है और इंसान अपने रिश्तों से। नंबर तीस, अपने सपने को पूरा करने में इतना व्यस्त हो जाओ कि ज़िंदगी में उदास होने का वक्त ही ना मिले। नंबर इकतीस, कौन कहता है इंसान खाली हाथ आता है और खाली हाथ जाता है? ऐसा नहीं है। इंसान भाग्य लेकर आता है और कर्म लेकर जाता है। नंबर बत्तीस, जब मतलब रखना छोड़ दोगे तो रिश्ते भी खत्म हो जाएंगे, क्योंकि आजकल रिश्ते सिर्फ वही होते हैं जहां मतलब होता है।
नंबर तैंतीस, हर मित्रता के पीछे कोई ना कोई स्वार्थ जरूर होता है। ऐसी कोई मित्रता नहीं जिनमें स्वार्थ ना हो, यह जीवन का कड़वा सच है। नंबर चौंतीस, खामोशी किसी इंसान की कमजोरी नहीं, उसका बड़कपन होता है, वरना जिसको सहना आता है उसको कहना भी आता है। हद से ज़्यादा खुशी और हद से ज़्यादा गम कभी किसी को मत बताओ, क्योंकि ज़िंदगी में लोग हद से ज़्यादा खुशी पर नज़र और हद से ज़्यादा गम पर नमक ज़रूर लगाते हैं। नंबर चौंतीस, गांव में नीम के पेड़ कम हो रहे हैं, घरों में कड़वाहट बढ़ती जा रही है, जुबान में मिठास कम हो रही है, शरीर में शुगर बढ़ती जा रही है। किसी महापुरुष ने सच ही कहा था कि जब किताबें सड़क किनारे बिकेगी और जूते कांच के शोरूम में, तब समझ लेना कि लोगों को ज्ञान की नहीं जूतों की ज़रूरत है। नंबर पैंतीस, कुछ लोग वीडियो को इग्नोर कर देते हैं और अपने जीवन से जुड़ी बेहतरीन जानकारियाँ छोड़ देते हैं। आपसे मेरी प्रार्थना है कि मेरे मनोबल बढ़ाने के लिए चैनल को लाइक, शेयर और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें।